आपना लेसन नमबर 10 जिसका टॉपिक है टाइपस ऑफ बोन्स आईए शुरू करते हैं हमारे शरी में पांच तरह की बोन्स होती है यूमन स्केलटन है फाइफ टाइपस ऑबोन्स जो की है लाइफ बोन्स, शॉर्ट बोन्स, स्लीट बोन्स उरिरेगुलर बोन्स जैसे हमारे बोन्स दिखती हैं जैसे उनका शेप Welcome और सबसक्ज़ होता है इसी के अधर पर क्लाषिफिकेशन होता है एक एक बार तेरे भाज के बारे में इटेल में जानते हैं तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी long bones से long bones उस तरह की bone होती है जहां पे उनकी लंबाई जादा होती है उनकी चोड़ाई से इनके last में ऐसा होता है कि यह joint बना सके और उस joint की मतबस्ते दो bones आपस मिलके हमारा movement परफॉर्म कर सके हमारे body में बहुत सारी long bones होती है जैसे कि femur हो गया, tibia हो गया, alna हो गया, radius हो गया, clavicle हो गया, metacarpals हो गया, metatarsals हो गया, आपके phalanges हैं, यह सारे long bones होते हैं, जो long bones होती हैं, यह हमारी body का जादा तर load उठाती हैं, जैसे जो femur हो गया, जो tibia हो गया, यह हमारी body का सारा weight bear करती है, उठाती है, जैसे कि आप इस image में देख पा रहे होंगे, यह सारी हमारी body में long bones होती हैं, तो यह बहुत सारी होती ह काम आती है और जो भी हम चल फिर पाते हैं जो भी हम action perform कर पाते हैं वह हम इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि हमारी बॉड़ी में ये long bones present है अब आते हैं हमारी short bone short bone इस तरह से होती हैं कि इनकी लंबाई और चोड़ाई लगभग एक बराबर होती है short bone का ये काम होता है कि हमारे body में support provide कराती है stability provide कराती है और flexibility provide करती है जो हमारे ये टार्शल्स होते हैं जो कापल्स होते हैं या एक best example है short bone के जो हमारी body में third bone है वह है flat bone flat bone एक flat surface की तरह होती है thin होती है लेकिन broad होती है flat bone का जो main काम होता है वह होता है protection का ये हमारे जो vital organs जैसे brain हो गया heart हो गया lungs हो गया इनको protection देने के काम आती है for example जो आपका brain है वह इस cranial bone के अंदर रहता है stress है वह ये cranial bone bear कर लेती है okay so इसी तरह से जो हमारे vital organs है वह protected रहते हैं जो हमारा heart है जो lungs है वह इस rib cage के अंदर रहता है rib cage उसको protect करती है okay जो हमारे body में hip bone होती है scapula होते है rib cage होता है sternum होता है cranial होता है या सारे example है flat bones के अब आगे बढ़ते हमारी जो four type की bone है sesamoid bone sesamoid bone एक small round shape की bone होती है यह देखने में जो sesam seed होते है उनहीं की तरह की shape की दिखती है यह लेकिन size के comparison में sesam seed से काफी बड़ी होती है उतनी छोटी नहीं होती है इनका नाम भी sesamoid bone इसले पड़ा क्योंकि यह session seed की तरह दिखती है यह जो sesamoid bone होती है यह tendon के अंदर embedded होती है tendon के अंदर घुसी होई होती है यह जो tendon होते है यह एक तरह के connective tissue होते हैं जो हमारे muscle को हमारे bone से जोडते हैं घवराइए मत connective tissue के बारे में हम आने वाले अपने smooth surface provide कराती है ताकि tendon बड़ी असानी से move हो सके जिसे कारण क्या होता है जो tendon होता है इसकी muscular force transmit करने की ability काफी बढ़ जाती है जो हमारे knees में पटेला होता है जिसको हम kneecap भी बोलते हैं या गुटने की कटोरी भी बोलते हैं यह एक best example है sesamoid bone का अब आती हमारी fifth and last bone जो है irregular bones irregular bones जैसे आप नामसी समझ गये होंगे ऐसी bone जिनका size regular नहीं है वह irregular bones होती है इनका कोई fixed shape and size नहीं होता है इनका structure होता है वो काफी complex होता है और जो भी bones flat bones, long bones, short bones, sesamoid bones में नहीं आती है वो सारी bones irregular bones में आती है इनका main function होता है हमारे nervous tissue को protect करना for example जो हमारी vertebral column होती है या irregular bone है इनका size है देखे होंगे आपने काफी irregular जैसे कि आप image में देख पा रहे होंगे तो यह हमारा क्या काम कर रही है main हमारे bending में तो काम आई रही है लेकिन इसके अंदर spinal cord जाती है यह उसको protect करती है तो इस तरह से आप बोल सकते है irregular bones का main function होता है वो nervous tissues को protect करना होता है जो हमार वीडियो में ता ही I hope आपको यह जानकारिया बहुत अच्छी लगी होंगी अगर आपको यह जानकारिया अच्छी लग तो वीडियो पर लाइक कमेंट जरू करें आपके लाइक कमेंट मुझे होसला देते हैं कि इसी तरह की information में आप तक हमेशा पहुचाता रहूं और स्टे हल्दी स्टे फिट बाय जाहिए